यहां पर जो भी नए स्टूडेंट्स है भी वो इस लेक्चर के बाद उन लेक्चर को जरूर देखें तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का प्राक्टिस सेट नमबर 9 इसमें पहला क्या लिखा हुआ है यानि कि जो सेंटेंस दिया हुआ है उनमें हमें एरर फाइंड करना है और अकर कोई भी एरर नहीं होगा तो हम आप्शन नमबर डी नो एरर पे टिक कर देंगे तो जैसे पहला लिखा हुआ है नो बॉइ इन दी क्लास इस सो टॉल आज राजू मतलब कक्षा में कोई भी बच्चा कोई भी लड़का इतना लंबा नहीं है जितना राजू है तो यहां पर देखे बॉइ तो हम तब लगाते हैं जब सिंगल किसी परसन की बात करते हैं यह यहां पर बॉइ भॉई नहीं बॉई जाना चाहिए यह सही जो लगारा वो नन अफ विव इंदी क्लास इस सो टॉल ऐज़ राजू ठीकर यह यहां पर हमारो जो ए हमक से वो मिस्टिक है यहां none of the boys होना चाहिए next second राजू is taller than any boy in the class इसमें हमारा जो basically सही sentence होना चाहिए वो होना चाहिए राजू is taller than any other boy in the class यानि कि इसमें जो ये C वाला है इसमें एरर है आपका इसका मतलब ये है कि एक लाजु क्लास के अधर बॉई से मतलब राजु क्लास के अधर बॉई से बहुत मतलब तॉल है लमबा ए नेक्स्ट ठीक यह रहा है बेरी फ्यू बॉई इन दी क्लास आर सो टॉल ऐस राजु इसका जो सही होगा वह यहां पर देखिए अभी अपने का ना कि सिंगल लड़ की बात करेंगे तो वहां पे आएगा बॉई यहां पे वेरी फ्यू यानि कि एक नी कुछ लड़कों की बात जरूर हो रही है तो यहां क्या आना चाहिए यह बॉइस यहां ऑप्शन नमबर बी जो है यह यहां पे आपका ओफ दी भी होना चाहिए तो ऑप्शन नमबर बी में आपके एरर है राजुस टॉलर दान मोस्ट आप दी स्टूरेंट इन दी क्लास मतब क्लास के मोस्ट ली स्टूलेंट से राजु क्या है तोल है लंबा है नेक्स्ट पाइप क्या रहा है इसका जो सही तर होना जरूरी है प्राइज ओफ राइस इस हायर दैन दाट ओफ वीट यानि की चावल की कीमत गेहुं से अधिक है तो ऑप्शन नमबर सी यहां पर हमारा एरर है नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है पिक आउट दी मोस्ट इफेक्टिव वर्ट फ्रॉम दी चॉइस यानि की इन हो गया कि आपके जाने के बाद मुझे आपकी डाइरी मिली इहां पर हमारा जो प्रॉन नमबर भी है फेरल लेफ वो और यहांनि की आपके ऊपके छानी नहीं left लगे गा नहीं क्योंकि पास्ट की बाग चले जाने के बाद की बात करी तो ये भी गलत वुड इसले इनी लगए क्योंकि हमने बताया था कि वुड जो होता है वह वहाँ का पास्ट वाग मोता है यहां पर ऐसा खुछ भी नहीं है कि हम फ्यूचर में पास्ट को देख करके बात कर रहे हैं ठीक है तो हमारा ओप्शन नमबर भी हैड लेफ्ट सही है मतलब क्या कह रहा है कि सिड्नी कार्टन ने लूसीयो को प्रस्ताव दिया लेकिन उसने शादी के प्रस्ताव को ठुकरा दिया तो देखिए यहाँ पर हम लगाएंगे turn down option जो हमारा option number A है turn down कब करते हैं किसी भी चीज को proposal को reject करने के लिए तो Sydney Carton proposed to Lucio but she turned down the offer of marriage Sydney Carton ने Lucio को propose किया लेकिन Lucio ने क्या किया marriage को reject कर दिया देखिए यहाँ question number 8 क्या लिखा हुआ if he had applied अगर उसने apply किया होता for the post इस post के लिए ठीक है तो dash तो यहाँ पर हमारा option number C सही होगा he will have got it यानि कि अगर उसने pad के लिए आवेदन किया होता तो उसे मिल जाता देखिए यहाँ पर will have का use कैसे होता है when we are looking back from a point in time in the future यानि कि जब हम future में एक समय से पीछे मुड़कर देख रहे होते हैं तब वहाँ हम लगाते हैं will have ठीक है तो यानि कि अगर उसने इस post के लिए apply किया होता तो उसे मिल जाती option number C next हमारा 9 we must dash the lost time by hurrying up यानि कि यहाँ पर हमारा option number A जो है make up for यह सही होगा make up for का use करते हैं to take the place of something lost or damage यानि कि हमें जब किसी lost और damage की बात करनी होती तो वहाँ क्या use करते हैं make up for यानि कि हमें जल्दवाजी करके खोए हुए समय की भरपाई करनी चाहिए ठीक है समय जो हमारा खो गया उसकी भरपाई करना है next 10 a daily is a paper that dash every day यानि कि दैनिक एक paper है जो हर दिन आता है आते है का English क्या हो जाएगा हमारा comes out a daily is a paper that comes out everyday दैनिक एक paper है जो daily जो everyday प्रतेक दिन आता है next 11 please dash the lights before going to bed bed पे जाने से पहले light को off कर दीजे तो please put off the light before going to bed next हम 12 की बात करें he dash his father rather than his mother यानि की कह रहा है कि वो अपनी मा के बजाए अपने पिदा का अनुसरण करता है तो जब ऐसी बात आती है तो हम लोग takes after लिखते हैं he takes after his father rather than his mother next हमारा 13 if the work man had not been tired they dash the work यानि की कह रहा है कि past की बात हो रही है ठीक है कह रहा है कि अगर वो थका नहीं होता तो वो complete कर देता work को ठीक है तो past की बात हो रही है तो यहां हमारा क्या हो जाएगा option number यह option number c will complete the work यानि कि अगर वो थका नहीं होता तो वो क्या करता काम को complete कर देता ठीक है next हमारा sorry would have complete the work future में जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो हम किसका use करते है will have या would have का ठीक है तो अगर वो थका नहीं होता तो वो काम को complete कर देता next 14 hardly dash see the picture यानि कि यहाँ पे हमार हो जाएगा hardly can I see the picture मतलब शायदी मैं तस्वीर देख सकता हूँ next यहाँ पे देखी क्या लिखा हुआ है choose the correct word which very closely fits each definition हर एक definition के लिए बिल्कुल जो correctly suitable word होगा वही हमें बताना है 15 में क्या कहा रहा है one who hates mankind is a यानि कि जो mankind से hate करता है उसे क्या कहा जाता है तो उसे कहा जाता है misanthrope option number B हमारा सही है misanthrope next 16 a cartographer makes dash यानि कि cartographer क्या बनाता है तो वो बनाता है maps cartographer जो maps बनाते हूंने हम लोग cartographer कहते हैं a place where coins are made is called जहां पर coins को बनाया जाता है उन्हें हम क्या कहते हैं mint next the study of human race is dash यानि कि जो human race की study करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं उन्हें हम कहते हैं anthropology anthropology में हम लोग किसकी study करते हैं human race की 19 murder of one's father is called मतलब एक पिता के murder को क्या कहा जा सकता है तो वो कहलाता है आपका party side sorry patricide next a person who knows many language is called यानि कि जो बहुत सारी languages को जानता है उन्हें हमें क्या कहना चाहिए उन्हें हम कहते है multilingual यानि कि जिसको बहुत सारी language बोलने आती है उसे हम लोग कहेंगे multilingual a journey by sea is called तो जो sea की द्वारा journey होती उन्हें मतलब समुद्र उन्हें हम क्या कहते हैं उन्हें हम कहते हैं वो या ठीक है next 22 the study of the origin and history of words is यानि कि जो history के origin की study करता है उन्हें कहा जाता है etymology next है हमारा use preposition wherever necessary यानि कि हमें preposition का use करना जहां पे जरुरत पड़ेगी तो जैसा कि यहाँ पे question number 23 में क्या कह रहा है कि I am grateful dash you for your help यानि कि मैं आपकी मदद के लिए आभारी हूँ तो यहाँ पे हमारा option number B 2 सही है I am grateful to you मैं आपके लिए आभारी हूँ मैं आपका आभारी हूँ आपकी help के लिए आपने जो मेरे लिए help की इसके लिए मैं आभारी हूँ next 24 24 क्या कह रहा है please excuse me for the delay यानि कि देर होने के लिए मुझे च्छमा करें next he is inconsistent dash his action यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा question number 25 में यहाँ हो जाएगा in he is inconsistent in his action देखि consistent means क्या होता है consistency continuity लेकिन अगर कोई अपने action में continuity नहीं रखता है तो हम क्या कहते है उसे inconsistent यानि कि वो अपने action में inconsistent है may लग रहा यानि कि in option number A हमारा सही है 26 independent dash help he solved the problem तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा of independent of help he solved the problem यानि कि बिना किसी help के उसने समस्या का हल निकाल लिया है next 27 he is incapable dash any action ठीक है तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका हो जाएगा he is incapable of any action वो किसी भी action के लिए incapable है the food is infected dash germs तो food किससे germs होता है sorry food जो infected होता है वो germs के साथ होता है option number D food is infected with germs ठीक है यानि कि खाना germs के साथ क्या हो गया है infected हो गया है next हम बात करें 29 की the sweets are injurious dash health health के लिए sweets के मिठाईयां क्या है injurious नुक्सान दे हैं तो option number B to sweets are injurious to health next I inspired him dash hope यानि कि इसमें हमारा क्या हो जाएगा with hope I inspired him with hope मैंने उसे inspire किया उमीद के साथ next they imposed a heavy fine dash the driver यानि कि कह रहा है यहां पे option number C on क्या होगा they imposed a heavy fine उन्होंने driver पर एक heavy fine को imposed कर दिया driver पर तो option number C on हमारा सही होगा next 32 you should adhere dash the discipline of the college तो मतलब आपके college के अनुशासन आपको college का अनुशासन का पालन करना चाहिए option number A you should adhere to the discipline of the college next देखिए क्या कह रहा है fill up the blanks using the words given in the choices अब हमें इनको fill करना है तो पहला क्या लिखा हुआ है we must explore dash source of energy as our supply of fossil fuel has been dash यानि की हमें कौन सी energy का explore करना चाहिए तो हमें natural energy का आप सब जानते हूंगे आजकल renewable energy की trend में चल रहा है यानि कि हमें natural source of energy को supply as our supply of sorry हमें natural source of natural energy को explore करना चाहिए क्योंकि fossil fuels क्या है वो खत्म हो रहे हैं ठीक है तो हमारा option number c exhausted natural or exhausted सही है next 34 क्या करा है the activities of the association have dash from the dash objective set for in the initial year मतलब initial years में इसके लिए set grand objective से association की activity का detail है तो यहां पे option number c details and grand हो जाएगा ठीक है next the hunter was attacked by a pack of wolves मतलब भेडों के जुन्ड जब हम भेडों के जुन्ड की बात करते तो हम कहते हैं pack of wolves the hunter was attacked by a pack of wolves यानि कि भेडियों के जुन्ड से जुन्ड ने hunter क्या किया शिकार शिकारी पर attack किया next 36 क्या किरा है he has a good dash over the ancient language 2 यानि की उसे प्राचीन प्राचीन language की भी अच्छी information है तो option number d he has a good information over the ancient language 2 next 37 the construction of the house has been dashed because of the dash of the cement in the market यानि की construction of the house has been यहां पर क्या आपका आजाएगा तो यहां आजाएगा आपका held yeah because of the non availability because of the non availability of the cement in the market next यहां पर कह रहा है यहां पर कह रहा है rewrite as directed हमें बताना यहां पर कुछ items दिए हुए उनकी suitable meaning ठीक है क्या लिगा amy and her brother tom are known for their tall talk is tall talk का मतलब क्या है तो देखिए high pitch talk मतलब तो चिल्ला के बात करना तो tall talk जो items होता है इसका मतलब यह नहीं है talking in the low voice भी नहीं है unclear talk भी नहीं बोस्ट फूल टॉक है ठीक है बोस्ट फूल टॉक मतलब होता है शेखी बगारना जब हम किसी चीज की शेखी बगारते हैं तो हम क्या उसे कहते हैं कि वह बोस्ट फूल टॉक है next the items a brain wave means देखे brain wave अगर कहीं पे लिखा हुआ item आपका तो उसका मतलब होता कोई बहुत silent है जिसके दिमाग में बहुत सारी चीज़े लहरे चल रही हो thoughts की ठीक है लेकिन वह बोल नहीं रहा है brain wave उसे हम लोग कहते हैं silent next the offer hold good for two days यहाँ पे hold good का मतलब क्या होगा hold good का मतलब होगा valid will be valid तो आज की class हमारी यहीं खत्म होती है I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा पढ़कर के और किसी को अगर किसी question में कोई भी confusion हो तो आप comment section या telegram channel पर पूछ सकते हैं thank you